Hello students, welcome to English online. तो आज हम देखेंगे all or whole को। The common mistake students make, they mix them up. वे इनको मिक्सअप कर देते हैं और उनको समझ में नहीं आता कब ऑल का यूज करना है और कब whole का यूज करना है, क्योंकि इन दोनों का मीनिंग एक जैसा ही लगता है। लेकिन आज हम इस वीडियो में समझेंगे कि कहाँ पर ऑल यूज करते हैं और कहाँ पर whole यूज करते हैं। तो सबसे पहले इस चीज को समझें, जो वर्ड ऑर्डर है वो डिफरेंट होता है all or whole का। कैसे? जो ऑल है उसके बाद हम द लगाते हैं, जो आर्टिकल लगाते हैं वो ऑल के बाद लगाते हैं और उसके बाद नाउन का यूज होता है। लेकिन whole में ऐसा नहीं होता। हम जो आर्टिकल है द वो पहले लगाते हैं और whole बाद में लगता है और उसके बाद हम नाउन लगाते हैं। और सेकंड थिंग, जो ऑल है सिंगुलर और प्लूरल दोनों नाउन्स के साथ यूज होता है, लेकिन जो whole है वो हम सिंगुलर नाउन के साथ यूज करते हैं। तो whole हम यूज करते हैं सिंगुलर नाउन के साथ और ऑल यूज हो सकता है सिंगुलर और प्लूरल दोनों नाउन्स के साथ यूज हो सकता है। अब हम इनके मीनिंग को समझते हैं। पहले आप एक बात को समझें, जैसे कि मेरे पास तीन चार एप्पल पड़े थे और मैं आपको बोलूं I have eaten all the apples, मतलब मैंने सारे के सारे एप्पल्स को खा लिया है। लेकिन अगर मेरे सामने एक ही एप्पल पड़ा था और मैं कहूं I have eaten the whole apple, तो दोनों में क्या डिफरेंस हुआ कि जब एक से ज्यादा चीजें थीं, प्लूरल थीं, तो तब मैंने कहा मैंने सारे के सारे एप्पल को खा लिया है, मतलब मैंने सब एप्पल्स को खा लिया है। लेकिन whole का मीनिंग है एक ही एप्पल था, एक ही चीज थी और उसको मैंने पूरा खा लिया। जब हम एक चीज के लिए बात करते हैं, एक चीज पूरी, तो उसके लिए हम whole का यूज करते हैं, लेकिन अगर एक से ज्यादा चीजें हैं तो उनके लिए हम ऑल का यूज करते हैं। अब इसी बात को हम एग्जाम्पल से समझते हैं। I have read all the books, इस सेंटेंस का मीनिंग है कि मैंने सारी की सारी बुक्स पढ़ ली हैं, मतलब हंड्रेड परसेंट ऑफ मैनी बुक्स। काफी सारी किताबें थीं लेकिन मैंने सारी की सारी पढ़ ली हैं। और इसके बाद आप नोटिस करें कि ऑल के बाद मैंने आर्टिकल का द का यूज किया है। अब इसी तरह हम दूसरे सेंटेंस को देखते हैं। I have read the whole book, मैंने पूरी की पूरी किताब को पढ़ लिया है, मतलब एक बुक थी, एक बुक को मैंने पूरा पढ़ लिया है, हंड्रेड परसेंट ऑफ वन बुक। यहाँ पर काफी सारी किताबें थी, उन सबको मैंने पढ़ लिया तो मैंने ऑल का यूज किया, ऑल the. लेकिन यहाँ पे एक ही बुक थी और उसको मैंने पूरा पढ़ लिया, तो किसका यूज किया यहाँ पर, the whole. अब हम नेक्स्ट एग्जांपल को देखते हैं। All the students are present, सारे के सारे स्टूडेंट्स प्रेजेंट हैं, मतलब हंड्रेड परसेंट स्टूडेंट्स क्लास में प्रेजेंट हैं। तो हमने यहाँ पे किसका यूज किया, ऑल का। ऑल के बाद क्या यूज किया? द आर्टिकल का और स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स क्या है? स्टूडेंट्स यहाँ पर प्लूरल काउंटेबल नाउन है। काउंटेबल नाउन जिसको हम गिन सकते हैं, दैट कैन बी काउंटेड, तो उसके साथ ऑल का ही यूज होता है। तो मतलब सारे के सारे स्टूडेंट्स प्रेजेंट हैं। इसी तरह इस सेंटेंस को देखें, the whole class is present, पूरी की पूरी क्लास प्रेजेंट है। तो दोनों सेंटेंस का मीनिंग तो एक ही है, सब स्टूडेंट भी प्रेजेंट हैं और इस सेंटेंस का मीनिंग है कि पूरी की पूरी क्लास प्रेजेंट है, मतलब 100% स्टूडेंट्स प्रेजेंट हैं और पूरी क्लास प्रेजेंट है। लेकिन यहाँ पर नाउन क्या था? स्टूडेंट्स। लेकिन इस सेंटेंस में हमने यूज किया क्लास, कलेक्टिव नाउन का यूज किया। सब स्टूडेंट्स को मिलाकर क्या बनती है? एक क्लास। तो एक क्लास पूरी की पूरी प्रेजेंट। तो जब हम एक चीज की बात करते हैं पूरी की, पूरे एक पैकेज की तरह, एक यूनिट की तरह, तो हम होल का यूज करते हैं। और जब हमने स्टूडेंट्स की बात की जिनको हम काउंट कर सकते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, प्लूरल हैं, काउंटेबल हैं, उसके साथ हमने ऑल का यूज किया। अब हम नेक्स्ट एग्जांपल को देखते हैं। अब इसके मीनिंग को ध्यान से समझें। The child cried all the time, इसका मीनिंग क्या है कि जो चाइल्ड था वो क्राई करता रहा हर समय। मतलब हर समय का मतलब है कि कभी चुप कर जाता होगा, फिर कभी रोने लगता होगा, फिर जरा सा चुप करता होगा, फिर रोने लग जाता होगा। तो हमने सेंटेंस को यूज किया the child cried all the time. लेकिन अगर इस सेंटेंस को देखें, the child cried the whole time, जो बच्चा था वो पूरा टाइम रोता रहा। मतलब कोई एक घंटे का पीरियड होगा, दो घंटे का पीरियड होगा, वो बच्चा उस समय रोता रहा। During that period non stop वो रोता रहा, नॉन स्टॉप रोता रहा। तो हमने कहा the whole time, whole time means पूरा का पूरा वो टाइम, और इस सेंटेंस का मीनिंग है मोस्ट ऑफ द टाइम वो रोता रहा। नेक्स्ट एग्जांपल को देखते हैं। अब नेक्स्ट एग्जांपल में क्या है, जो पजेसिव्स होते हैं जैसे माई, हिज, हर, जो वर्ड्स पोजेशन को शो करते हैं कि कोई चीज किससे बिलोंग करती है, वो वर्ड हमेशा ऑल के बाद यूज किए जाते हैं। लेकिन वही पजेसिव वर्ड होल से पहले यूज किए जाते हैं। अब ये बात हम एग्जाम्पल में देख लेते हैं। All my family lives abroad. पहले तो आप इस चीज को देखें कि माई, ये जो पजेसिव वर्ड है हमने ऑल के बाद यूज किया है। और अब आप दूसरे सेंटेंस को देखें, my whole family lives abroad, मेरी पूरी फैमिली अब्रॉड रहती है। यहाँ पर हमने होल से पहले माई को यूज किया है। तो पजेसिव जो वर्ड्स होते हैं ऑल के बाद यूज होते हैं और होल से पहले यूज होते हैं। अब इन दोनों सेंटेंसेस के मीनिंग को समझ लेते हैं। All my family lives abroad मतलब मेरी फैमिली अब्रॉड रहती है। ज्यादातर, ज्यादातर लोग, most of the people of my family live abroad. जैसे कि आप इंडिया में तो आप किसी को बताएँ all my family lives abroad, इसका मीनिंग है कुछ फैमिली के लोग शायद नहीं रहते होंगे, बाकी मेरी सारी फैमिली अब्रॉड रहती है। लेकिन अगर हम इस सेंटेंस को देखें, My whole family lives abroad, मतलब मेरी फैमिली के सारे लोग अब्रॉड रहते हैं। उन लोगों को जिनको मैं जानता हूं या जिनको मैं नहीं जानता, सब टोटल मेरी पूरी की पूरी फैमिली, क्योंकि होल वर्ड हम यूज करते हैं पूरा एक पैकेज के रूप में, पूरा एक यूनिट के रूप में, मतलब मेरी पूरी की पूरी फैमिली अब्रॉड रहती है। अब नेक्स्ट देखें, वी यूज ऑल द, हम ऑल द का यूज करते हैं और द होल का यूज नहीं करते। किसके साथ? अनकाउंटेबल नाउन्स के साथ हम द होल का यूज नहीं करते। Uncountable noun that can not be counted, जिसको हम काउंट नहीं कर सकते हैं, अगर ऐसे नाउन हो तो उनके साथ हम द होल यूज नहीं करते। अनकाउंटेबल नाउन कौन से होते हैं? जैसे कि नॉलेज, वाटर, मनी, ये सब अनकाउंटेबल नाउन्स हैं। अब हम एग्जाम्पल को देखते हैं। She was given all the advice she needed, उसे दी गई वो सारी एडवाइस जो उसको जरूरत थी। हम ये सेंटेंस नहीं बोल सकते she was given the whole advice, ये तो बोलने में भी ऑड सा लगेगा। और वैसे भी मैंने आपको बताया कि जो द होल है हम अनकाउंटेबल नाउन के साथ यूज नहीं करते, तो यहाँ पर इसलिए हमने यूज किया ऑल द एडवाइस। तो स्टूडेंट्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे ऑल और होल को लेकर। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो please don't forget to subscribe to my channel and to click the like button. Thank you.